Hello all, welcome to Magnus Training Academy. आज के वीडियो में हम देखेंगे Introduction to Problem Solving. तो बेसिकली मैंने ये सेक्शन को टू पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहले पार्ट में हम देखेंगे बेसिक्स ऑफ एल्गोरिदम, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स, रिप्रेजेंटेशन और रिप्रेजेंटेशन में हम देखेंगे Flowchart. ओके, नेक्स्ट जो इसका रिप्रेजेंटेशन आता है स्यूडो कोड रिप्रेजेंटेशन, वो हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। Plus we will see some examples, जिससे आपका अंडरस्टैंडिंग बहुत क्लियर हो जाएगा। मे बी आपने ऑलरेडी इसको कंप्लीट कर लिया हो ये चैप्टर, बट स्टिल मैं कहूँगी आप एक बार ये वीडियो को वॉच ज़रूर करना और एंड तक, हो सकता है आपको कुछ इसमें नया सीखने को मिल जाए। आप अगर मेरे वीडियोस देखे होंगे आज तक तो स्पेशली मैं फोकस करती हूँ हम इम्प्लीमेंटेशन ओरिएंटेड पढ़ें और हम अंडरस्टैंड करके कॉन्सेप्ट को पढ़ें, राइट। थ्योरीज तो आपको कहीं पर भी मिल जाएगा, स्टेटमेंट खाली बाय हार्ट करना that is not our purpose, right. We need to understand the concept. Concept understand करके कैसे हम इसको यूज़ करेंगे, that is more important, right. So let's start our today's topic. Problem solving है क्या और हमें क्यों ये स्टडी करना ज़रूरी है, राइट। किस फील्ड में काम आने वाला है। अगर हम डायरेक्ट कोडिंग करेंगे, डायरेक्ट प्रोग्रामिंग करना सीख जाएंगे तो क्या नहीं होगा? ये सारी चीज़ें हम पहले देखते हैं, उसके बाद हम उसके प्रॉपर फॉर्मल डेफिनेशन पे जाएंगे। ओके, इसको समझने के लिए हम एक रियल लाइफ एग्जाम्पल लेते हैं। Let's say हम सो रहे हैं और आधी रात में हमारा फ़ैन बंद हो गया चलना, तो इस केस में हम क्या करेंगे? तो हम यहाँ पर क्या स्टेप्स लेने वाले हैं पहले वो हम देखते हैं, राइट। पहले हम क्या देखते हैं, कहीं पावर सप्लाई तो बंद नहीं हो गया, कहीं स्विच बोर्ड में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आ गई, या फिर कुछ फ़ैन में ही कुछ इशू आ गया। तो ऐसे करके हम पहले क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कि कहाँ पर प्रॉब्लम हुआ है। तो कुछ ऐसे दो तीन चीज़ें हम पहले एनालाइज करते हैं, आइडेंटिफाई करके एनालाइज करते हैं कि क्या प्रॉब्लम कहाँ पे हुई है। हमें तो इतना नॉलेज नहीं होगा इलेक्ट्रिक कनेक्शंस में क्या हुआ है, बट स्टिल हम क्या करते हैं, एक बिगिनर्स अप्रोच हमारे तरफ से हम ये कोशिश करते हैं कि हो सकता है स्विच बोर्ड में ही कुछ लूज कनेक्शन हो गया हो और हम ऑन ऑफ एक बार करेंगे तो चल जाएगा, या फिर हमारा पावर सप्लाई ही बंद हो गया हो, राइट, तो हमें वेट करना है जब तक पावर सप्लाई नहीं आता, या फिर कुछ फैन में ही इशू हो गया है जो कि हमें भी पता नहीं चलेगा, इलेक्ट्रिशियन ही बता पाएगा, राइट। ऐसे करके हम फाइनली एक कंक्लूजन में पहुंच जाता है। हम, हमने ये भी प्लान बना लिया कि कौन से प्रॉब्लम के लिए हमें क्या कैसे स्टेप लेना है। तो ये हमारा एक डेली लाइफ का एग्जाम्पल है जो कि हम एक प्रोसेस फॉलो करते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आएगा तो। सिमिलरली कोई और प्रॉब्लम आ गया, हम ड्राइव कर रहे हैं, हमारे गाड़ी में कुछ नॉइज आ रहा है, अचानक से कुछ नॉइज आया, तो फिर उसमें हम क्या करेंगे, पहले हम देखते हैं कि कहाँ से नॉइज आ रहा है, राइट। फिर अगर हमसे हो पाएगा तो हम सॉल्व करेंगे, या फिर हमें मैकेनिक के पास ले जाना पड़ेगा। तो हमने ये प्लान बना लिया कि हमें मैकेनिक के पास ले जाना है, तो मैकेनिक के पास हम लेके जाते हैं। Then वो उसे सॉल्व करता है। मैकेनिक एक बार आपका टेस्ट ड्राइव कर लेता है, फिर आप खुद चला के देख लेते हो सब कुछ सही है, फिर हम वो प्रॉब्लम को वहाँ पे क्लोज करते हैं, हमारा प्रॉब्लम वहाँ पे सॉल्व हो जाता है। यही अप्रोच हम नॉर्मल लाइफ में यूज करते हैं, सेम अप्रोच हम यूज करेंगे in case of computer also, right. तो अभी कंप्यूटर के केस में क्या है, उसको तो कोई समझ नहीं है, हमारी तरह वो सोच नहीं सकता कि आपको पहले ये करना है वो करना है, उसको जो भी करना है इनपुट हमें ही देना है, राइट। तो एज ए प्रोग्रामर और एज ए यूजर हमें ही उसको इनपुट देना है। तो कंप्यूटर यहाँ पे क्या करता है, इनपुट लेता है, प्रोसेसिंग, देन आउटपुट, यही तो मेन काम है उसका। अगर हमारा इनपुट जो है वो जितना इफेक्टिव होगा, जितना क्वालिटेटिव होगा, जितना करेक्ट होगा, हमारा जो आउटपुट उसके ऊपर डिपेंड करता है। हमें कोई भी एक प्रॉब्लम को अगर सॉल्व करना है तो वो कौन से फेज में जाएगा, तो वो प्रॉब्लम को हमें फीड करना है कंप्यूटर में। तो उसको जो फीड करेंगे हम कैसे फीड करेंगे, पहले तो हमें एनालाइज करना पड़ेगा ना। हम तो डायरेक्ट वो प्रॉब्लम को ऐसे लेके हमारे लैंग्वेज में लिख नहीं सकते वहाँ पे। तो प्रॉब्लम आया और हमें उसको कंप्यूटर को देना है सॉल्व करने के लिए, तो फिर हम कैसे देंगे उसको, हम तो अपने लैंग्वेज में उसको बोल नहीं सकते ना। हम उसको ऐसे नहीं बोल सकते कि चार नंबर है उसमें सबसे बड़ा कौन सा है आप फाइंड करके दो, ऐसे हम डायरेक्टली तो लिख नहीं सकते अपने लैंग्वेज में, राइट। तो उसके लिए हमें क्या करना है, उसके लिए हमें एक प्रोग्राम बनाना है, कुछ स्टेप्स बनाने हैं। तो जो प्रोग्राम बनेगा वो ही तो एज अ इनपुट उसके लिए काम में आएगा, राइट। फिर वो प्रोसेस करके आउटपुट देगा। तो पहले हमें क्या करना है, पहले हमें प्रॉब्लम को एनालाइज करना है, फिर उसके बाद कुछ स्टेप बाय स्टेप मेथड्स हमें रिप्रेजेंट करना है, जैसे हमने पहले किया था, राइट। हमने कुछ प्लान बनाया, फिर हमने कुछ स्टेप्स बनाया उसको सॉल्व करने के लिए, सेम। तो यहाँ पर जो एल्गो लिखा है मतलब एल्गोरिदम, तो एल्गोरिदम क्या होता है, एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है या फिर एक स्टेप बाय स्टेप रिप्रेजेंटेशन होता है in our language, okay, in any language हो सकता है वो, जो हम नॉर्मली बात करते हैं जिस लैंग्वेज में वही लैंग्वेज में है, ठीक है। तो एक स्टेप बाय स्टेप मेथड होता है कोई भी इशू को सॉल्व करने के लिए हम जो हम जो मेथड फॉलो करते हैं स्टेप वाइज उसको हम एल्गोरिदम बोलते हैं सिंपली। तो फर्स्ट हमारा एनालिसिस हो गया, देन एल्गोरिदम भी हमने लिख लिया, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप कैसे करेंगे हम प्रॉब्लम को अप्रोच, वो हमने फिनिश कर लिया। नेक्स्ट जो आता है फेज वो है कोडिंग फेज, ठीक है। कोडिंग फेज में हम क्या करते हैं, जनरली हम एक प्रोग्राम लिखते हैं, ठीक है, जो कि हमारा कंप्यूटर हाँ डायरेक्टली तो अंडरस्टूड नहीं कर सकता है, वो प्रोग्राम में भी जो लिखा है उसका भी एनकोडिंग होता है, वो भी कंपाइल होता है, ठीक है, वो मशीन लेवल लैंग्वेज में वो कन्वर्ट होता है, बट वो हमें इतना डिटेल्स में जाने की फिलहाल ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करते हैं, प्रोग्राम लिखते हैं जो कि हम जो कि कंप्यूटर यूज़ करता है उसको प्रोसेस करने के लिए, और फिर हमें उसका डिजायर्ड आउटपुट जो है हमें वो देता है, राइट। देन हम क्या करेंगे, जब फाइनली हमारा कोड रेडी हो गया, हम उसको टेस्ट एंड डीबग, डीबग जो है वो कंप्यूटर टर्म जो है इसका मतलब है कोई बग, बग मतलब है एरर्स, ठीक है, एरर्स हो गया आपका, जैसे हम मिस्टेक बोलते हैं इन आर टर्म, हम मिस्टेक बोलते हैं, कोई भी हमने मिस्टेक कर लिया तो बग मतलब जो कंप्यूटर में कुछ एक एरर आया तो हम उसको सॉल्व करने का जो मेथड है उसको डीबग बोलते हैं, ठीक है, रिजोल्यूशन ऑफ एरर्स। तो हमने उसको टेस्ट किया, टेस्ट करने के बाद कुछ एरर आया तो हमने उसको करेक्ट किया, ठीक है। तो फाइनली जब हमारा टेस्ट जो है वो पास अगर हो गया तो हम क्या करते हैं उसको क्लोज कर लेते हैं वहां पे, ठीक है।
अगर हमारा टेस्ट फेल होता है तो फिर हम क्या करते हैं, फिर से कहाँ पर फेल हुआ उसको फिर हम एनालाइज करते हैं, फिर हम चेक करते हैं कि अगर कि जो हमने मेथड अप्लाई किया था शायद वो गलत हो, तो हमें फिर से एक स्टेप वाइज मेथड यूज़ करना पड़ता है, जो फिर से हमें एल्गो चेक करना पड़ता है और फिर हम कोडिंग करते हैं, तो ये साइकिल फिर रिपीट हो जाता है। तो बेसिकली एक प्रोग्रामर का काम क्या होता है, वो एक प्रोग्रामर जो प्रोग्राम लिखता है वो बेसिकली क्या है, एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है, और वो जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है वो कंप्यूटर को बताता है कि आपको क्या काम करना है और वो स्टेप्स कैसे फॉलो करना है, ठीक है। कंप्यूटर तो थिंक नहीं कर सकता ना, कंप्यूटर तो एनालाइज नहीं कर सकता खुद से, हमें ही बताना पड़ेगा उसको। तो हम बताते हैं उसको प्रोग्राम के थ्रू, और वो प्रोग्राम होता क्या है, जो एल्गोरिदम है उसी को हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिख के एक प्रोग्राम बनाते हैं, जो कि कंप्यूटर एज इंस्ट्रक्शंस यूज़ करता है टू परफॉर्म एनी टास्क, ठीक है। तो एल्गोरिदम जो हो गया वो बेस हो गया हर एक प्रोग्राम का। फिर तो जो एल्गोरिदम है वो एक फर्स्ट स्टेप है हर किसी प्रोग्रामर के लिए, बेस होता है उसका एल्गोरिदम, ठीक है। तो जितना एल्गोरिदम जिसका जितना परफेक्ट रहता है उतना एफिशिएंट उसका प्रोग्राम होता है। एक प्रॉब्लम के लिए बहुत सारे अल्टरनेटिव सॉल्यूशंस भी हो सकते हैं, तो उसमें से चूज़ करके जो परफेक्ट है वो फाइंड करना, जो कि सबसे एक्यूरेट हो, रिलायबल हो, जिसका एफिशिएंसी सबसे हाईएस्ट हो, वो सारी चीज़ों को ध्यान में रख के हम स्टेप्स बनाते हैं जो कि एल्गोरिदम बनाते हैं और उसको फाइनली हम कन्वर्ट करते हैं टू प्रोग्राम, ओके। तो यहाँ पर देख लेते हैं फिर कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है एक गुड एल्गोरिदम का। पहला है कि जो स्टेप्स हैं वो प्रिसाइजली डिफाइन होना चाहिए, ओके, प्रिसाइज एंड डिफाइंड। ऐसा नहीं कि एल, एल, हम एक जो जो भी स्टेप लिखे वो एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट हो तो वो इतना इफेक्टिव नहीं माना जाता। हम काफ़ी शॉर्ट में उसको डिफाइन कर सके, हमें वो प्रिसीशन मेंटेन करना है, ठीक है।
Next is define input and output state. Her algorithm कुछ ना कुछ इनपुट लेता है और कुछ हमें आउटपुट देता है, तो वो प्रॉपरली हमें डिफाइन करना है कि इनपुट क्या ले रहा है और आउटपुट क्या दे रहा है, राइट।
नेक्स्ट आ गया हमारा यूनिकनेस। तो यूनिकनेस क्या है कि हर जो स्टेप है कहीं पर भी रिपीटेड नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक स्टेप फिर से दूसरी बार रिपीट हम नहीं करेंगे, अगर ऐसा रिपीट आ रहा है तो हम उसको एक लूप बनाएंगे, राइट। नेक्स्ट है फाइनाइटनेस। इसका मतलब है हर एक एल्गोरिदम को एक डेफिनेट नंबर ऑफ स्टेप्स के बाद उसको एंड होना है, ऐसा नहीं कि वो पूरा इन्फिनिट टाइम चलता रहे, ठीक है। हर एक एल्गोरिदम को कहीं ना कहीं स्टॉप होना है, तो उसका जो स्टॉप पॉइंट है वो हमें स्पेसिफाई करना है, right. Next is representation of algorithm. तो एल्गोरिदम को रिप्रेजेंट करने के लिए दो तरीका है। फर्स्ट इज आपका विजुअल रिप्रेजेंटेशन, जिसको कि हम बोलते हैं Flowchart, ओके। और सेकंड जो है कुछ एक non formal language, okay, use करके कुछ डिफाइंड टर्म्स होता है वो लैंग्वेज में, वो डिफाइन यूज करके हम रिप्रेजेंट करेंगे, जिसको बोलते हैं स्यूडोकोड, ओके। तो पहला हम देख लेते हैं Flowchart. हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेंगे। एग्जाम्पल में हम पहले एल्गोरिदम लिखेंगे, फिर उसका Flowchart बनाएंगे, ओके।
ऐसे करने से आपको बिल्कुल क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा। फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, find the average of two numbers. Okay, तो एक एल्गोरिदम का बेसिक कंपोनेंट्स क्या है? इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट। पहले हमें ये तीन चीज़ को डिफाइन करना है। तो यहाँ पर इनपुट क्या रहेगा, यहाँ पर क्या दिया है, टू नंबर्स का एवरेज फाइंड करना है, तो इनपुट है two numbers. Okay, process, process क्या करना है ना, पहले हम जो एवरेज फाइंड करेंगे उसके लिए क्या करना है, पहले ऐड करना है टू नंबर्स को, उसके बाद हमको डिवाइड बाई टू करना है। तो ये हो गया आपका प्रोसेस फेज। नेक्स्ट है आउटपुट। तो आउटपुट हमें क्या चाहिए ना, एवरेज चाहिए हमें, वो दो नंबर्स का एवरेज चाहिए, तो वो हो गया आपका आउटपुट, राइट। तो ये हमने डिफाइन कर लिया। नेक्स्ट हम एल्गोरिदम लिखेंगे। तो एल्गोरिदम में फर्स्ट स्टेप क्या है, पहले इनपुट लेना है हमें टू नंबर्स। ओके, तो take two numbers X and Y को हम, हमें ऐसे नेमिंग हमने कर दिया उसको एक्स एंड वाई करके, ठीक है। स्टेप टू में क्या रहेगा, add the two numbers and store it in sum. तो एक वेरिएबल हमने ले लिया सम करके, जिसमें हम दो नंबर्स को ऐड कर लिया और उसमें स्टोर करेंगे, ठीक है। फिर हम स्टेप थ्री में क्या करेंगे, जो हमारे रिजल्ट मिला है स्टेप टू में, जो सम है वो हमारा रिजल्ट मिला हमें स्टेप टू में, उसको हम क्या करेंगे, डिवाइड बाई टू करेंगे और उसको स्टोर कर देंगे हम एवरेज। एवरेज नाम का एक वेरिएबल यहाँ पे हमने ले लिया, उसमें हम स्टोर कर देंगे, ठीक है। ये मैंने एक रैंडम नेम लिया हुआ है, ठीक है, average, sum, X and Y, आप यहाँ पे कुछ भी ले सकते हो, राइट। बट जो कॉन्टेक्स्ट है उसको मैच करना चाहिए टू मेक इट मीनिंगफुल, ठीक है। उसको कुछ सेंस देने के लिए जो कॉन्टेक्स्ट है यहाँ पे एवरेज फाइंड करने के लिए दिया है, तो फिर इसलिए मैंने क्या किया है, एवरेज यहाँ पे ऐसे लिया है, सम लिया है, ठीक है। नेक्स्ट हम स्टेप फोर क्या है, हम आउटपुट जो आएगा वो उसको हमें प्रिंट करना है। तो एवरेज हमारा फाइनल आउटपुट आ गया, तो उसको हमें प्रिंट करना है, प्रिंट एवरेज। तो ये हो गया हमारा एल्गोरिदम के स्टेप्स। अब हम यही स्टेप्स को यूज़ करेंगे in terms of flowchart और स्यूडो कोड। ओके, तो पहले हम देखते हैं Flowchart. Flowchart के लिए हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट है पहले वो देख लेते हैं, ठीक है। तो एक Flowchart बनाने के लिए वो हमारा क्या है ना, विजुअल रिप्रेजेंटेशन है। Flowchart क्या है, एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन है, डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है ऑफ एल्गोरिदम, ठीक है। तो वो डायग्रामेटिकली उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हमें कुछ कंपोनेंट्स यहाँ पे चाहिए। आप जो पहला यहाँ पे देख रहे हो इसको क्या बोलते हैं, स्टार्ट स्टॉप सिंबल बोलते हैं, या फिर आपको टर्मिनेटर सिंबल भी बोलते हैं। तो जब भी हमें स्टार्ट करना रहेगा और एंड करना रहेगा हम ये ओवल सिंबल को यूज़ करेंगे। नेक्स्ट इज, ये यहाँ पे ये देखो पैरेललोग्राम जैसा बना हुआ है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इनपुट आउटपुट सिंबल और डेटा सिंबल बोलेंगे, राइट। तो अभी हमको कोई इनपुट लेना है, जैसे एक्स एंड वाई या टू इनपुट जो कि हमें यहाँ पे लेना है, तो उस टाइम पे हम क्या करेंगे, ये वाला बॉक्स यूज़ करेंगे, ये वाला सिंबल यूज़ करेंगे। इनपुट हो गया या फिर आउटपुट जब हमें प्रिंट करना है तब भी हम ये वाला बॉक्स यूज़ करेंगे, राइट। प्रोसेसिंग कुछ करना है तो प्रोसेसिंग में जैसे कि हमें ऐड करना है, मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड करना है, कुछ भी प्रोसेसिंग करना है, तो उसके लिए हम एक्शन सिंबल यूज़ करेंगे जो कि ऐसे रेक्टेंगल बॉक्स जैसा है, ठीक है, रेक्टेंगल बॉक्स है ये।
ठीक है, इसको हम एक्शन सिंबल बोलेंगे। नेक्स्ट हमें डिसीजन लेना है कोई भी कि हमें ये काम करना है कि वो काम करना है। अगर, अगर येस है तो क्या होगा, अगर नो है तो क्या होगा। अगर ऐसा कुछ डिसीजन आता है तो वो हम देखेंगे एग्जाम्पल में कैसे डिसीजन करते हैं। इसको हम ब्रांचिंग सिंबल भी बोलते हैं या फिर डिसीजन सिंबल भी बोलते हैं, ठीक है। ये वाला डायमंड शेप्ड जो है ये बॉक्स हमें यूज़ करना है डिसीजन मेकिंग में। Let if x is greater than y, तो यहाँ पर क्या है, एक डिसीजन बन रहा है कि क्या एक्स वाई से ग्रेटर है, तो हम उस केस को रिप्रेजेंट करने के लिए हम ऐसा वाला सिंबल यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आ गया हमारा कंट्रोल फ्लो लाइंस, इसको हम कनेक्टर्स भी बोलते हैं। इसका मतलब है एक बॉक्स से दूसरे बॉक्स को कनेक्ट करने के लिए, तो वो पाथ जो डिफाइन होता है उसके लिए हम ये वाला एरोज यूज़ करते हैं, ठीक है। इसको हम कंट्रोल फ्लो लाइंस बोलते हैं। तो एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, वही जो एवरेज का हमने लिया है वही एग्जाम्पल जब हम देख लेंगे तो हमें क्लियर हो जाएगा। तो Flowchart में पहले क्या रहेगा, स्टार्ट। तो स्टार्ट सिंबल, स्टार्ट सिंबल हमारा जैसे ओवल वाला था तो हम वैसे ही यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, इनपुट लेना है एक्स एंड वाई, दो नंबर्स हमें इनपुट लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने कनेक्टर यूज़ किया है और इनपुट वाला बॉक्स यूज़ किया है, ठीक है, पैरेललोग्राम जैसा, राइट। नेक्स्ट हम क्या फिर से कनेक्टर यूज़ करेंगे। तो ये बॉक्स के बाद प्रोसेस हमारा कहाँ जाएगा, तो इनपुट लेने के बाद जो प्रोसेस फ्लो है उसको डिफाइन करने के लिए हम ये कनेक्टर यूज़ करते हैं, तो सेम हम यहाँ पे वो कनेक्टर यूज़ कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा प्रोसेसिंग बॉक्स आ गया या फिर एक्शन बॉक्स। तो एक्शन में हमें क्या करना है, पहले जो स्टेप करना है वो दो नंबर्स का सम फाइंड करना है। तो एक्स एंड वाई को हम ऐड करेंगे और उसको हम स्टोर कर लिया सम बोल के एक वेरिएबल, उसको हमने स्टोर कर, एक्स एंड वाई को हमने ऐड कर लिया और उसको हमने स्टोर कर लिया सम में, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, फिर से कनेक्टर यूज़ करेंगे और एवरेज फाइंड करेंगे। तो एवरेज के लिए हमारा जो पहले जो प्रोसेस, हमारा प्रीवियस स्टेप में हमने क्या रिजल्ट मिला था, हमें सम रिजल्ट मिल गया था, तो वो सम को हम डिवाइड कर लेंगे अभी टू से, ठीक है। तो हमें टू नंबर्स का ही एवरेज चाहिए, तो हमने टू से डिवाइड कर लिया और फिर उसको एवरेज बोल के एक वेरिएबल में हमने स्टोर कर लिया। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, जो पहला वाला स्टेप है उसमें ऑलरेडी जो मुझे मिला है रिजल्ट उसको मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, राइट। तो यहाँ पर आप देखो मैंने रिपीट नहीं किया है कोई स्टेप, ठीक है। एक्स प्लस वाई मैंने यहाँ पे फिर से नहीं लिखा है, फाइन, क्योंकि हमें ऑलरेडी वो वाला स्टेप जो है वो यहाँ पे हमारा हो चुका है। फिर से मैंने कनेक्टर यूज़ किया और क्या किया फिर मैंने, तो फाइनल में रिजल्ट मेरा मिल गया यहाँ पे एवरेज पहले स्टेप में। तो मैं मुझे क्या करना है, एवरेज को प्रिंट करना है, ठीक है। तो प्रिंट करने के लिए मैंने आउटपुट वाला बॉक्स ले लिया और फिर मैंने रिजल्ट को यहाँ पे प्रिंट कर लिया, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या, स्टॉप, ठीक है। तो यही तो स्टेप्स था। तो फिर फाइनली हमें क्या करना है, एंड करना है प्रोसेस को, कोई भी एल्गोरिदम को डेफिनेट स्टेप्स में हमें एंड करना है। तो यहाँ पे स्टॉप सिंबल फिर आ गया, ठीक है। हमारे स्टेप्स कंप्लीट हो गए, फिर हम एंड कर लिए प्रोसेस को, ठीक है। This is a flow chart to find the average of two numbers, ठीक है।
नेक्स्ट जो हम Flowchart देखेंगे, यहाँ मैं आपको दो वेराइटीज़ दिखाऊंगी, ठीक है, दो वेरिएंट दिखाऊंगी। एक प्रॉब्लम का दो सोल्यूशन कैसे होता है और उसमें से कौन सा सही है। सही तो दोनों है Flowchart, बट उसमें से कौन सा परफेक्ट है और हम कैसे चूज़ करते हैं उसका मैं ब्रीफली आपको
डिस्क्राइब करूँगी। एक्चुअली मैं ब्रीफली इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जो इसका तो इसका जो इन डेप्थ एनालिसिस होता है, जब हम स्पेशलाइजेशन कोर्स में जाते हैं, कंप्यूटर साइंस ट्रेड में जाते हैं, तब हमें उसका रिक्वायरमेंट है। बट अभी हम थोड़ा सा ब्रीफली जानेंगे कि अगर दो वेराइटी है तो हम कौन सा सिलेक्ट करेंगे। आपका बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं ये बता रही हूँ, ठीक है। अगर आपको इसका इन डेप्थ स्टडी भी चाहिए, कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कर लेना, तो मैं कभी वीडियो में फिर नेक्स्ट वीडियोज़ में मैं आपको वो बताऊंगी, ठीक है।
Maximum of two numbers find करना है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला वेरिएंट देखते हैं। पहले हमने स्टार्ट किया, ठीक है, इनपुट लिया दो नंबर्स एक्स एंड वाई, क्योंकि हमें यहाँ पे दो नंबर्स का दो नंबर्स का जो भी दो नंबर्स इनपुट लेना है और इसमें से जो ग्रेटर है वो हमें फाइंड करना है, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे एक डिसीजन बॉक्स यूज़ किया, is x greater than y, ठीक है। जब भी हमें ऐसा कोई डिसीजन लेना होता है तो हम डिसीजन बॉक्स का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर या तो येस में आएगा रिजल्ट या तो नो में आएगा रिजल्ट, ठीक है। तो is x greater than y, अगर x greater than y है यानी कि हमारा जो मैक्सिमम वैल्यू है वो क्या है, x है, ठीक है। तो जो ग्रेटर वैल्यू है वो है x, तो हम क्या करेंगे, x को प्रिंट कर देंगे, ठीक है। और इसमें हम इनपुट आउटपुट सिंबल मैंने यूज़ किया है, राइट। अगर x is not greater than y मतलब नो आएगा, ठीक है, तो कौन सा ग्रेटर होगा, y बड़ा होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर टू नंबर्स ही है। तो प्रिंट y, हम y को प्रिंट कर देंगे, राइट। फिर हमारे स्टेप्स यहाँ पे एंड हो गए, ठीक है। हमने x print कर लिया या फिर y print कर लिया, इसमें से कोई भी एक ही प्रिंट होगा। अब यहाँ पर इस, एक मैंने थोड़ा सा इसका वेरिएंट लिया हुआ है, ठीक है। पहले यहाँ पे देखो स्टार्ट किया हमने, इनपुट लिया x and y, ठीक है। Is x greater than y, अगर येस है तो मैं एक वेरिएबल यहाँ पे ले रही हूँ मैक्स नम करके, उसमें मैंने स्टोर कर दिया x को। तो यहाँ पर मैंने एक एक्शन सिंबल भी यूज़ करना पड़ा मुझे, क्योंकि मैं यहाँ पे कुछ स्टोर कर रही हूँ। मैक्स नम करके एक वेरिएबल ले रही हूँ जिसमें मैं x स्टोर कर रही हूँ। तो ये वाला जो वेरिएंट है ये आपको कब ज़रूरत है, लेट्स से हमें ये मैक्स नम का यूज़ हमें कहीं करना है, ठीक है, इन फ्यूचर, तब जाके हमें इसकी रिक्वायरमेंट है। अभी यहाँ पे तो मुझे बस फाइंड करना था, तो मैंने यहाँ पे डायरेक्ट मैं प्रिंट भी कर लूँगी तब भी चलेगा, ठीक है। बट यहाँ पर मैं अगर मैक्स नम लेके एक वेरिएबल फिर से लेके स्टोर कर रही हूँ, ये प्रोसेस, ये स्टेप का बेसिकली मुझे रिक्वायरमेंट नहीं है। बट दोनों का डिफरेंस समझने के लिए मैंने यहाँ पे वो ये वेरिएंट लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर फिर क्या है, x is greater than y, no, अगर नो है तो फिर मैं मैक्स नम में क्या कर रही हूँ, y स्टोर कर रही हूँ, राइट। फिर मैं क्या कर रही हूँ, एट द एंड मुझे प्रिंट करना है मैक्स नम को, ठीक है, क्योंकि मैक्स नम में या तो मेरा x रहेगा या तो y रहेगा, ठीक है, और दोनों में से कोई एक ही रहेगा मैक्स नम में। तो अभी मैं मैक्स नम मैंने प्रिंट कर लिया, जो ग्रेटर है वो मैक्स नम में है और मैंने मैक्स नम को प्रिंट कर लिया, फिर मेरा प्रोसेस यहाँ पे एंड हो गया।
तो ये दोनों में डिफरेंस यही है कि यहाँ पर मैंने एक एक्स्ट्रा वेरिएबल लेके इसको स्टोर किया, फिर मैंने प्रिंट किया, पर यहाँ पर मैंने डायरेक्ट प्रिंट कर लिया। तो it depends on the type of मतलब यूटिलाइज हम कैसे कर रहे हैं इसको, ठीक है। तो इसकी एफिशिएंसी क्या है क्या नहीं। तो ये सेम क्वेश्चन को हमने दो वेरिएंट में इसको हमने सॉल्व किया, ठीक है। तब जब बात एफिशिएंसी की आएगी, एक्यूरेसी, एक्यूरेसी दोनों की तो सेम है यहाँ पे, बट एफिशिएंसी की आएगी तो हम यहाँ पे ये देख सकते हैं कि हम एक एक्स्ट्रा वेरिएबल यहाँ पे ले रहे हैं, उसको स्टोर कर रहे हैं, एक एक्स्ट्रा स्टेप बढ़ रहा है हमारा। तो ये चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है, ठीक है।
तो जब हम कोई भी प्रोग्राम लिखते हैं तो जैसे मैंने बोला था एल्गोरिदम उसका बेस है, तो एल्गोरिदम बनाते टाइम हम तो हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि एफिशिएंसी कैसा है। अभी यहाँ पे एग्जाम्पल में आपने देखा हमने एक वेरिएबल यूज़ किया, एक एक्स्ट्रा स्टेप आ गया जहाँ पे हमने मैक्स नम करके ले रहे हैं, उसमें स्टोर कर रहे हैं, फिर हम डिस्प्ले कर रहे हैं। एक्चुअली उसकी ज़रूरत नहीं है अगर हमें खाली प्रिंट ही करना है तो, राइट। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें क्या है, एक तो हमारा स्टेप बढ़ा, स्टेप अगर बढ़ता है तो वो प्रोग्राम में भी तो जब हम कन्वर्ट करेंगे वो स्टेप हम इंक्लूड करेंगे। तो यहाँ पर एक वेरिएबल हमने एक्स्ट्रा लिया, हम बोल सकते हैं एक वेरिएबल ही तो एक्स्ट्रा लिया है, एक स्टेप ही तो बढ़ा है, उसमें क्या इतना परफॉर्मेंस इशू आ जाएगा। बट जब हम बड़ा प्रोग्राम लिखेंगे तो हम ऐसे छोटे-छोटे प्रोग्राम्स को मिला के ही तो एक बड़ा एप्लीकेशन हम लिखते हैं। तो ये वाला जो हैबिट है हमें इसको ध्यान में रखना है। जब हम एल्गोरिदम लिखते हैं तो ये सारी छोटे-छोटे चीज़ों का भी हमें ध्यान में रखना पड़ता है। तो वेरिएबल, जब हम एक वेरिएबल एक्स्ट्रा होता है तो वो भी तो कुछ रिसोर्स यूज़ करेगा, मेमोरी यूज़ करेगा, मेमोरी में स्टोर तो होगा। इसीलिए हम कहते हैं कि जो एल्गोरिदम है वो बेस होता है, राइट।
यानी कि हमारा एल्गोरिदम एफिशिएंट होना बहुत ज़रूरी है। इसमें आपका प्रोसेसिंग टाइम आता है, रिसोर्सेस आता है, कितना लॉन्ग कैलकुलेशंस होता है, वो सारी चीज़ें आपका इंक्लूडेड होता है। जितना लार्ज नंबर ऑफ़ कैलकुलेशंस होगा उतना ज़्यादा प्रोसेसिंग टाइम लगेगा, जितना ज़्यादा वेरिएबल्स हम लेंगे उतना ज़्यादा मेमोरी हमें चाहिए स्टोर करने के लिए। तो ये सब चीज़ों का ध्यान में रखना पड़ता है। ये तो एक दो एग्जाम्पल्स हैं। जब आप स्पेशलाइजेशन लेके आप स्टडी करोगे कंप्यूटर साइंस, तब इसके आपको और ज़्यादा इनडेप्थ में जानने की ज़रूरत है, राइट। लार्ज कैलकुलेशंस होगा, जितना मोर नंबर ऑफ़ कैलकुलेशंस होगा उतना ज़्यादा प्रोसेसिंग टाइम लगेगा, राइट। उतना ज़्यादा मेमोरी भी हमें चाहिए क्योंकि हमें इंटरमीडिएट रिजल्ट्स भी स्टोर करने हैं, ठीक है। ज़्यादा वेरिएबल्स यूज़ होगा तो हमें ज़्यादा मेमोरी की ज़रूरत है। तो इससे क्या है, मेमोरी, जब मेमोरी आ जाता है आपका स्पेस से रिलेटेड, तो जब हम मेमोरी की बात करते हैं वो आ जाता है आपका स्पेस कम्प्लेक्सिटी रिलेटेड। जब हम प्रोसेस जब हम प्रोसेसिंग टाइम की बात करते हैं तो वो आ जाता है आपका टाइम कम्प्लेक्सिटी रिलेटेड, राइट। तो हमें इन दोनों का बैलेंस बना के हमें एल्गोरिदम लिखना रहता है, राइट। क्योंकि हमारा एल्गोरिदम ही हम क्योंकि एल्गोरिदम को ही हम कन्वर्ट करते हैं फाइनली एक प्रोग्राम में, राइट। तो स्पेस कम्प्लेक्सिटी और हमारे टाइम कम्प्लेक्सिटी, ये दोनों चीज़ों का ध्यान में रखना पड़ता है।
कम नंबर ऑफ़ कैलकुलेशंस में, कम नंबर ऑफ़ स्टेप्स में अगर कोई एक चीज़ को हम अचीव कर पा रहे हैं तो हम वो ज़्यादा एफिशिएंट माना जाएगा as compare to large number of steps और large number of calculations. So all this things हमें माइंड में रखना है while writing a algorithm, fine. तो हमने कुछ एग्जाम्पल्स देखे, Flowchart कैसे बनाते हैं, एल्गोरिदम कैसे लिखते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चंस दिया है प्रैक्टिस के लिए, आप इसको प्रैक्टिस करना। कोई भी क्वेरीज हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप बता सकते हो। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे सूडो कोड और उसके एग्जाम्पल्स भी देखेंगे। So till then take care, good bye, keep learning.